हे गाइस, कैसे हो आप सब? मैं हूं निखिल और आज मैं लेके आया हूं एक टेक रिव्यू वीडियो आपके लिए। अब मुझे पता है ये सुन के आप लोग क्या सोच रहे हो।
भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप?
Let me explain. मुझे टेक रिव्यू वीडियोस देखना हमेशा से ही बहुत ज़्यादा पसंद था और पसंद है। और ये जो टेक कंटेंट क्रिएटर्स होते हैं ना, जैसे unbox therapy, M K B H D, tech burner, इन्हें मैं बहुत टाइम से देख रहा हूँ और अभी भी देखता हूँ। मुझे बहुत मज़ा आता है इन्हें देखने। और मेरा हमेशा से ऐसा मन करता था कि मैं भी टेक रिव्यू वीडियोस बनाऊँ जिसमें मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूँ, बट वो प्लान कभी एग्जीक्यूट ही नहीं कर पाया मैं अनटिल टुडे। सो 2022 में मैंने एक ऐसा रेजोल्यूशन रखा है कि मैं टेक रिव्यू वीडियोस बनाना स्टार्ट करूँगा जो मुझे बहुत ज़्यादा जेन्युइनली पसंद है। और मुझे पता नहीं मैं कितने वीडियोस बनाऊंगा, ज़्यादा बनाऊंगा, कम बनाऊंगा, बट बनाऊंगा ज़रूर। और मैं ज़्यादातर उन्हीं प्रोडक्ट्स के रिव्यू करूंगा जो हमारे डिज़ाइनिंग और एनिमेशन फील्ड से रिलेटेड है। तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो चलिए इसी के साथ आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरा सेटअप है जहाँ पर मैं डिज़ाइनिंग, एडिटिंग, फ्रीलांसिंग अपने सभी काम करता हूँ। मैं दिन के कम से कम 6 से 8 घंटे मिनिमम स्पेंड करता हूँ यहाँ पर बैठकर एडिटिंग करते हुए। और इतना टाइम ना पीसी के सामने बैठने की वजह से मेरे आंखों में पेन होना स्टार्ट हो जाता है, विच I am sure आप में से काफ़ी लोगों के साथ होता होगा। लिटरली मेरे आंखों से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, स्पेशली जब मैंने चश्मा नहीं पहना होगा। और मैं थोड़ा सा डिम लाइट या लो लाइट में काम करता हूँ, तो इससे क्या होता है, जो मॉनिटर की लाइट होती है उससे आंखों पे और ज़्यादा स्ट्रेस आता है। अब इस आई स्ट्रेन को थोड़ा सा कम करने के लिए मेरे पास एक ऑप्शन होता है कि मैं सीलिंग की जो डिम लाइट्स है उसे भी ऑन कर देता हूँ, तो उससे एक एम्बियंट लाइट क्रिएट हो जाती है, बट उससे भी कुछ खास इतना फ़र्क पड़ता नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, उससे मुझे नींद आना स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने सोचा कि भाई बस अभी कुछ सोल्यूशन देखना पड़ेगा, नहीं तो आंखों का नंबर जो है वो बढ़ते ही रहेगा। तो थोड़ा रिसर्च करने पर मुझे इस प्रोडक्ट के बारे में पता चला जिसे कहते हैं screen bar. और जो सबसे पॉपुलर screen bar है वो आता है BenQ का। बट भाई जब मैंने उसका प्राइस देखा, दस हज़ार रुपये।
क्या बोला तूने?
दस हज़ार रुपये एक monitor light के लिए। मैंने सोचा छोड़ो, आंखों का नंबर बढ़ने दो। अब हर एक प्रोडक्ट का अल्टरनेटिव होता है, तो मैंने सोचा यार इसका भी होगा, दस हज़ार रुपये तो मैं एक लाइट बार में नहीं स्पेंड करने वाला। तो अमेज़न पे थोड़ा सर्च करने पर मुझे इस ब्रांड के बारे में पता चला जो कि ये baseus, जो कि स्क्रीन बार्स बनाता है, और इनके अच्छे खासे रिव्यूज़ भी थे, अच्छे रेटिंग्स भी थे और प्राइस भी काफ़ी डिसेंट थी। अराउंड 3600 में आपको screen bar मिल रहा है। तो मैंने सोचा यार अच्छा है, रीजनेबल लग रहा है, तो चलो ट्राई कर लेते हैं। तो screen bar जो है वो मेरे पास आ चुका है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं उसकी अनबॉक्सिंग के साथ। देखते हैं क्या क्या हमें उसके साथ मिलता है accessories, और उसे कैसे सेटअप करते हैं और उसका क्या यूज़ है और काम की चीज़ है भी या नहीं। सो, कुछ इस तरीके से हमें baseus screen bar का बॉक्स मिलता है और बैक साइड में कुछ प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन है कि इसे कैसे यूज़ करना है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। यहाँ पर कुछ स्टिकर्स है और यूज़र मैनुअल जिसकी हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ पर हमें देखने मिल जाता है एक type C cable which is nice, braided तो नहीं है बट ठीक है। एंड then finally ये हमारा baseus का screen bar. फर्स्ट इंप्रेशन की बात करूँ तो क्वालिटी जैसे मैंने एक्सपेक्ट की थी उससे ज़्यादा अच्छी है। पूरी तरीके से एल्यूमिनियम का बना हुआ है और काफ़ी अच्छा वेट है इसमें। और screen bar के राइट साइड में हमें तीन टच कंट्रोल ऑप्शन मिलते हैं, power on and off, light colour change and intensity control करने के लिए। और इस क्लैम्प को यूज़ करके हम इसे अपने monitor पर प्लेस करेंगे। क्लैम्प के अंदर की तरफ एक रबराइज फिनिश है जो कि monitor को ग्रिप करने के लिए काफ़ी सही रहेगी। तो चलिए अब इसे सेटअप करते हैं। इसे सेटअप करना भी बहुत ही ज़्यादा इजी है। सिंपली आपको यहाँ पर जो पोर्ट दिया गया है वहाँ पर टाइप सी केबल लगानी है और फिर इस screen bar को अपने monitor के ऊपर क्लैम्प कर देना है। फिर आपके पीसी या monitor के पीछे जो यूएसबी स्लॉट होता है उसमें इसे लगा देना है। एक चीज़ का ध्यान रखें कि जहाँ पर भी आप इसकी पावर कॉर्ड लगाओगे वहाँ पर एटलीस्ट आपको फाइव वाट की पावर सप्लाई मिले, वरना ये screen bar ऑन नहीं होगा। अब मैं अपने रूम की सारी लाइट्स बंद करके सिर्फ इस screen bar की लाइट ऑन करके काम कर सकता हूँ। राइट साइड में आपको तीन टच कंट्रोल मिलता है जिससे आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। हमें तीन कलर ऑप्शन मिलते हैं, white light, warm light and mixed light. और आप इसकी लाइट इंटेंसिटी भी कम ज़्यादा कर सकते हो। और जिस भी इंटेंसिटी एंड लाइट मोड पर आप इसे बंद करोगे, नेक्स्ट टाइम ऑन करने पर ये उसे याद रखता है, विच इज़ क्वाइट नाइस. अगर मुझे कोई और चीज़ भी करनी है, जैसे बुक रीड करना है, तो वो भी मैं आराम से कर सकता हूँ बिना आंखों पर स्ट्रेस आए। हमने इस प्रोडक्ट के प्रोज देख लिए, अब बात करते हैं इसके कॉन्स या ऐसी चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए इसे लेने से पहले। मेक श्योर करें कि आपके keyboard की जो की कैप्स है वो रिफ्लेक्टिव ना हो, वरना आप जब भी इस screen bar को ऑन करेंगे तो आप अपने की कैप्स के लेटर्स है उनको ठीक से देख नहीं पाओगे। Same goes for a desk. अगर आपका डेस्क रिफ्लेक्टिव है तो आपको एक डेस्क पैड या डेस्क मैट यूज़ करना होगा। और जैसा कि baseus ने मेंशन किया है कि ये लाइट आपके डेस्क पर आती है, monitor पे नहीं जाती है, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर मैंने देखा कि लाइट आपके monitor पर भी आएगी, तो अगर आपका डिस्प्ले अगर ग्लॉसी पैनल वाला है तो थोड़ी दिक्कत आ सकती है। जो screen bar का क्लैंप है वो काफ़ी टाइट हो जाता है आपके monitor की एज पर, इससे क्या है कि लाइट ब्लीडिंग होने के चांसेस काफ़ी है। तो अब फाइनली बात करते हैं कि ये लाइट जो है ये किसके लिए है और क्या आपको इस screen bar में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। तो अगर आप मेरे जैसे हो जो कम से कम दिन के छः सात घंटे एक एक monitor के सामने बैठकर स्पेंड करते हैं, तो डेफिनेटली आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। इससे काफ़ी हद तक आपका जो आई स्ट्रेन है वो कम हो जाएगा। और इसका जो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का जो प्राइस पॉइंट है वो इसकी क्वालिटी के हिसाब से बहुत अच्छा है। अब इसके कुछ चीप ऑप्शंस भी है अमेजॉन पर जो अराउंड वन थाउजेंड से स्टार्ट होता है, बट उसकी क्वालिटी एकदम बेकार है। एंड ये जो baseus का screen bar है ये पूरा एल्यूमिनियम से बना हुआ है, ऊपर से आपको एक साल की वारंटी भी मिल रही है। तो अगर आप इस प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हो और इसे चेकआउट करना चाहते हो तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए है।
So that is a wrap for today guys. I hope आप लोगों को आज का ये रिव्यू वीडियो अच्छा लगा होगा। एक कोशिश की है मैंने, और अगर आपको ये कोशिश अच्छी लगी तो यार लाइक ज़रूर करें इस वीडियो को सपोर्ट करने के लिए, और शेयर करें अपने सभी टेक फ्रेंड्स के साथ। इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.